अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, जैसे आप हेडिंग देख ही सकते हैं, DAV cbt exam. सो आपको पता है सेकेंड ऑफ मार्च से जो डीएवी की सीबीटी टेस्ट हो रहे हैं फॉर रिक्रूटमेंट, स्टाफ रिक्रूटमेंट, जिसमें आपके डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं प्लस मिनिस्ट्रियल पोस्टें हैं। इनकी जो अब फर्स्ट शिफ्ट थी, जिनमें आज ये चार सब्जेक्ट्स पर पेपर था, English, physical education, home science, ministerial post. इनका जो एक्सपीरियंस है, जो मैंने डिफरेंट कैंडिडेट से पूछा, एग्ज़ाम का लेवल कैसा था, वहाँ का स्टाफ कैसा था, अबाउट जो वहाँ पर पूरा इन्वायरमेंट कैसा था, लैब्स कैसी थी, एक लैब में कितने बच्चे थे, और जो पेपर का लेवल था मॉडरेट था, डिफ़िकल्ट था या इजी था, ये सारा कुछ मैं आपको आज की इस वीडियो में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूँगा। सो ऐसी अपडेट्स के लिए ज़रूर हमें व्हाट्सअप जो हमारा चैनल है, यूट्यूब चैनल, उसको ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और नीडी फ्रेंड के साथ भी शेयर करिएगा। अगर आपको स्टडी मटेरियल चाहिए hard copy free of cost, आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके ले सकते हैं। इसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, वहां से आप इजीली आपको ये लिंक मिल जाएगा, वहां से आप उसको फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं डीएवी का सीबीटी का जो एग्ज़ाम था, जो पहली शिफ्ट थी इनकी for different subjects PGT post के लिए, वो कैसा गया। सो, जो मैंने डिफरेंट कैंडिडेट से पूछा, उनका जो इंग्लिश का था, फिजिकल एजुकेशन वालों से और इंग्लिश वालों से मेरी बात हुई है, होम साइंस वालों, मिनिस्ट्रियल पोस्ट का जो कैंडिडेट था जो उस रूम में था वो एबसेंट था, इसलिए इतनी बात नहीं हुई। सो, इनका जो लेवल था मॉडरेट भी था, इजी भी था, डिफ़िकल्ट भी था। ज़्यादातर जो मुझे जिन्होंने तो अच्छी प्रेपरेशन की है उनके लिए जो इसका लेवल था मॉडरेट था, लेकिन जो थोड़ी कम प्रेपरेशन की है जिन्होंने, उनका जो लेवल था वो मॉडरेट था। और अगर हम बात करें इंग्लिश की, इंग्लिश का जो पेपर आपको पता इंग्लिश में ही आएगा, बाइलिंगुअल नहीं होगा। तो इसमें आपको जो क्वेश्चंस आए थे वो नेट लेवल के थे, एम ए इंग्लिश लेवल के थे, मतलब पीजीटी की पोस्ट के लिए है तो कॉमन सी बात है आपको ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन आपको उसमें से क्वेश्चंस आएंगे। फिजिकल एजुकेशन में भी क्वेश्चंस ऐसे थे। अब इंग्लिश में और फिजिकल में कैसे क्वेश्चंस आए थे उससे पहले मैं आपको पूरा प्रोसेस बता देता हूँ। एंट्री टाइम आपको दिया गया है, आप उसके अकॉर्डिंग आधा घंटा लेट भी हो जाइए, नो इश्यूज, आप पहुंच सकते हैं। जो ज़्यादातर प्रॉब्लम बच्चों को आई लगेज, जो आप बैग्स वगैरह लेकर जाते हैं वहाँ पर उनको रखने के लिए कोई वहाँ क्राइटेरिया नहीं था।
स्टाफ की बात करें, स्टाफ कोऑपरेटिव था, जहाँ पर एग्ज़ाम हुआ, जो मेरे कुलीग्स थे, सब्सक्राइबर से एग्ज़ाम देने गए, स्टाफ की ओर से सारे रिव्यूज़ पॉजिटिव आए। लेकिन हाँ, ज़्यादातर जो प्रॉब्लम आई लगेज, फ़ोन की, अगर आप रिस्ट वॉच भी पहन के जा रहे हैं इंक्लूडिंग डिजिटल, तो वो भी आपको वहाँ पर सबमिट करनी पड़ेगी। बाकी रूम में क्लॉक होता है, उसके अकॉर्डिंग आप टाइमर देख सकते हैं। सर्वर आज फर्स्ट शिफ्ट थी, थोड़ा सा डाउन था, बट ये नहीं कि प्रॉपर वर्क किया, कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं आई कि किसी का सिस्टम क्रैश हो गया, सर्वर क्रैश हो गया, ऐसा कुछ नहीं था। और आपका जो वहाँ पर टाइमर लगा होता है, जब आपका एग्ज़ाम था वहाँ पर जिन कैंडिडेट्स का, तो वहाँ पर आपका टाइमर था और उस टाइमर के टाइमर मतलब जो भी आपका सीबीटी था, तो उसमें जो आपका जो आपकी विंडो थी जिसमें आप ऑनलाइन एग्ज़ाम अटैम्प्ट कर रहे थे, उसमें ऑल ओवर यहाँ पर टाइमर आ रहा था, ऑटोमेटिक और डिक्रीजिंग ऑर्डर में था, जैसे 60 मिनट्स, 59 सेकंड डिक्रीजिंग ऑर्डर में चल रहे थे। और आप पेपर बीच में भी अगर आप सबमिट करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये है कि आपको पूरे टाइम में ही निकलने दिया जाएगा। जैसे टू आवर्स का पेपर है, आपने वन आवर लगाया और पेपर को सबमिट कर दिया, आप टू आवर्स से पहले रूम से नहीं निकल सकते। और यहाँ पर एग्ज़ाम हुआ, ये एक्स वाई जेड लोकेशन जो भी थी, मैं यहाँ पर एड्रेस वगैरह शो नहीं करूँगा। तो रूम में थर्टी कैंडिडेट्स थे, यहाँ पर ये एग्ज़ाम हुआ, जो भी मेरे कोलीग्स गए थे, कैंडिडेट्स गए थे, सब्सक्राइबर्स गए थे, जिसमें थे टेन स्टूडेंट्स एबसेंट थे डिफरेंट सब्जेक्ट्स के। और रूम में थर्टी स्टूडेंट के पीछे फोर इन्विजिलेटर थे। अगर आप बात करें नकल वगैरह की, को वहाँ पर कोई चांसेस ही नहीं थे, मैं आपको पहले बता दूँ। हाँ, ये था कि आप अपना पेपर आराम से करिए, ऑनलाइन पेपर था, आपको मैंने बताया था। बाकी जो मैंने आपको सिलेबस वगैरह बताया था डिफरेंट सब्जेक्ट्स का वही था, कोई ऐसा नहीं है कि वो सिलेबस आया नहीं। फिजिकल एजुकेशन की बात करें इंग्लिश में, तो आपका पूरा आपको इंग्लिश का ही आएगा, जिसमें आपका यूजीसी नेट लेवल का था। उसके बाद आपका जो लेवल मैंने आपको बता दिया, एंट्री पे आपका आईडी कार्ड चेक होगा, आपकी जो आइडेंटिटी प्रूफ लेकर जाएंगे वो चेक होगा, आप फ़ोटो लेकर जाएंगे अपनी पासवर्ड साइज़ वो चेक होगी, एडमिट कार्ड चेक होगा। तो ये चीज़ें आप लेकर जाएंगे। आ, उसके बाद टू आवर्स वही जो मैंने आपको बताया, लिटरेचर थी इंग्लिश के पेपर में, ग्रामर थी टेंथ लेवल की, लिटरेचर पीजी यूजी लेवल की थी, जिसमें एसर्टेशन था भी, सेंटेंस एरर थे, गैप फिलिंग था, सेंटेंस करेक्शन था। उसके बाद प्रोज किसने बोला ये, इसका राइटर कौन है, ऐसे क्वेश्चंस थे। और उसके बाद ये तो इम्पोर्टेंट चीज़ें थी जो इंग्लिश के पेपर में थी। अगर हम बात करें physical education, home science, ministerial post, इसको आपको पता है कि जो पेपर जनरल होगा इनका, जो आपका फोर्टी मिनट्स का था, उसमें एप्टीट्यूड ही आया था, जनरल इंग्लिश आई थी, आ, तो ये क्वेश्चंस आए थे। इसमें जो इजी लेवल था वो लगभग आपका सेवेंटी परसेंट था, रीजनिंग थर्टी परसेंट थी। ये इसमें ये मैं आपके जो पेंडिंग थ्री सब्जेक्ट्स लगे हैं, जिसमें फिजिकल एजुकेशन है, होम साइंस है, मिनिस्ट्रियल पोस्ट है, इसमें ये आपका एग्ज़ाम था, ये इनके बारे में इंफॉर्मेशन दी। और जो ऊपर वाला था वो मैंने आपको बता ही दिया। तो मेरे अकॉर्डिंग जो इनका लेवल था वो थोड़ा डिफिकल्ट था इंग्लिश का, बाकी सब्जेक्ट का थोड़ा लेवल अच्छा था, मॉडरेट बोल सकते हैं। ये सिलेबस था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। बाकी वाटर बॉटल्स वगैरह आप नहीं साथ में ले जा सकते, आपने जस्ट खाली हाथ जाना, यहाँ तक कि पेन भी आपको नहीं ले जाने दिया जाएगा, वहीं से आप ले सकते हैं जो भी आपको चीज़ चाहिए सॉल्व करने के लिए, वाइट पेजेस, पेन वगैरह सब कुछ आपको वहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा, ऐसा नहीं कि नहीं प्रोवाइड किया जाएगा। जो भी इन्विजिलेटर्स होंगे आप उनकी हेल्प ले सकते हैं, जो भी आपको चाहिए स्टेशनरी वगैरह आपको वो देंगे। और ये थी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो मैंने आपके साथ शेयर की। और इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ें, हाँ फ़ोन्स फ़ोन्स भी जो आप लेकर जाएंगे, जैसे देखिए कॉमन सी बात है, आपके जो एग्ज़ाम सेंटर्स हैं थोड़े दूर ही हैं। जैसे मेरा जो एग्ज़ाम सेंटर है मेरे यहाँ होम एड्रेस से हंड्रेड किलोमीटर दूर है, तो उसके अकॉर्डिंग आप टाइमली निकलिए। बसेस वगैरह अगर तो आप टीम जा रही है, टीम मतलब जैसे आप किसी स्कूल में जहाँ आपके कुलीग्स हैं इकट्ठे जा रहे हैं किसी व्हीकल वगैरह में बुक करा कर, वो तो अलग चीज़ है। लेकिन जो हमारे जैसे हैं जो बसेस वगैरह में जाएंगे वो अपना पहले से ही ऐसे अरेंज करके जाएं कि वो एग्ज़ाम सेंटर टाइमली पहुंच जाएं, सो डैट वहाँ पर आपको प्रॉपर टाइम पर एंट्री मिल जाए, वहाँ पर हौच पौच ना हो। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। बाकी जो आ, मेरे कुलीग्स गए हैं एग्ज़ाम देने, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं एक्स वाई जेड जो भी हैं, आ, अभी तक वो घर नहीं पहुंचे। अभी जब मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं तो अभी एट फिफ्टीन हो गए हैं जब मैं वीडियो ये अपलोड कर रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। Seven fifteen sorry five fifteen exam ख़त्म हो गया था, तो मेरे अकॉर्डिंग वो टेन पी एम घर पहुँचेंगे, बिकॉज जो मैंने आपको डिस्टेंस बताया काफ़ी दूर है। तो आपको पता है शाम को बसेस वगैरह की भी थोड़ी प्रॉब्लम होती है। तो ये थी इम्पोर्टेंट जो आपका एक्सपीरियंस था आपके साथ मैंने शेयर किया। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है नेक्स्ट मैं डे बाय डे जो भी आपका एक्सपीरियंस रहेगा मैं वीडियोस वगैरह अपलोड करता रहूँगा। सिलेबस क्या रहेगा, सैलरी क्या रहेगी, नेगेटिव मार्किंग कोई नहीं है इसकी, आपको पहले से बता दूं मैं। पेपर लास्ट में आपका सबमिट हो जाएगा। हाँ, एक और इम्पोर्टेंट चीज़, ये नहीं कि आपने पेपर सबमिट कर दिया लास्ट में आपको रिजल्ट शो हो गया, आपका जो डाटा है बैकएंड में चला जाएगा। फिर एक डेट वो इशू करेंगे या वेबसाइट पर अपडेट कर देंगे कि आपका जो सीबीटी है इसका रिजल्ट एक्स वाई जेड डेट को अनाउंस कर दिया जाएगा। उसके अकॉर्डिंग आपका रिजल्ट अनाउंस होगा और उसके बाद आपका जो पैक सर्टिफिकेट है वो ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा, जो भी आपने उसमें स्कोरिंग की है। स्कोरिंग में मार्क्स वगैरह नहीं बताए कितने पासिंग मार्क्स आए हैं, कितने आपके मार्क्स आने चाहिए, ये क्राइटेरिया कहीं से भी आपको नहीं मिलेगा। बाकी टीजीटी के लिए, पीआरटी के लिए, एनटीटी के लिए, प्री प्राइमरी पोस्ट के लिए, मजिस्ट्रियल पोस्ट में आपका आएगा एलडीसी, यूडीसी, एलडीसी में आपका एडमिन आएगा, अकाउंट्स आएगा। उसके लिए आपको सिलेबस चाहिए तो हमसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। सारा जो स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करूंगा मैं फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, नो चार्जेस होंगे। कोई फॉर्म में प्रॉब्लम आ रही है, आपको कोई सजेशन चाहिए, सारा कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट इन्फॉर्मेशन मैं प्रोवाइड करूंगा विदाउट एनी चार्जेस।
सो, ज़रूर लाइक करिएगा वीडियो को, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा फॉर फ्यूचर अपडेट्स। और ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए और स्टडी मटेरियल के लिए ज़रूर हमारा टेलीग्राम ग्रुप चैनल ज्वाइन करिएगा, सो दैट इन फ्यूचर जो भी ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स आएंगी उनका जो नोटिफिकेशन है वो आपके साथ टाइमली शेयर किया जाए। सो फ्रेंड्स, कोई भी आपका डाउट है कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। आपके थ्रू कोई सजेशन देना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा और अपने नीडी फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। So thank you friends for watching this video and for your valuable time.